Hello guys, welcome to Real Car Facts and कैसे आप सब लोग। तो गाइस अगर आप लोग भी प्लान कर रहे हो इस साल या आने वाले साल में कोई कार लेने का, तो आज की वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी कारें बताऊंगा जिनका वेट करना बनता है एंड आपको इनका वेट करना चाहिए because ये वर्थ वेटिंग कार है यार। एंड अगर आप इनका वेट करोगे तो आपको बिल्कुल भी रिग्रेट नहीं होने वाला। तो अगर आप इस चैनल में नए हो तो please subscribe to our channel because ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हम आपके लिए बनाते रहते हैं। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज इसको लाइक करना भी ना भूले because आपका एक लाइक हमें काफी ज्यादा मोटिवेट करता है। तो गाइस बात करते हैं कुछ ऐसी कार की जो इस साल या आने वाले साल में लॉन्च होने वाली है। तो सबसे पहले अगर मैं बोलूंगा फर्स्ट नंबर पे जो कार आती है जिसका वेट आप कर सकते हो और जो बहुत जल्द ही लॉन्च होने वाली है वो है टाटा नेक्सॉन। इसके बारे में मैं पहले भी बहुत सारी वीडियो बना चुका हूं और मैं बार बार रिपीट कर रहा हूं आपको इस कार के लिए because इस कार का वेट करना सच में बहुत ज्यादा वर्थ वेटिंग है because ये कार अब पहले से ज्यादा नए फीचर्स के साथ आने वाली है। एक्सटीरियर लुक की बात करें, इंटीरियर लुक की बात करें, बहुत सारे क्या इसमें चेंजेस कर दिए गए हैं। तो इसका वेट करना कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा वैल्यू फॉर मनी बन जाता है because ये प्रोडक्ट जो आने वाला है ये बहुत सारे फीचर्स के साथ आपको मिलने वाला है, बहुत सारे चेंजेस। ये फेसलिफ्ट सिर्फ छोटे मोटे चेंजेस के साथ नहीं आ रहा, बहुत मेजर चेंजेस इसमें किए गए हैं एंड इसका वेट करना तो बनता है यार। तो अगर आप प्लान कर रहे हो कोई कार इस साल लेने का एंड इसकी एक्सपेक्टेड जो लॉन्च डेट है वो भी इसी साल की है, तो इस साल के एंड तक ये कार लॉन्च हो सकती है। तो अगर आप वेट कर सकते हो इस कार का तो इस कार का वेट जरूर करना गाइस, ये बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट होने वाला है टाटा का। सेकंड कार जो इस साल या आने वाले साल में लॉन्च हो सकती है वो है Mahindra X U V three hundred का facelift वर्जन। तो रिसेंट टाइम में हमने इसके कई सारे स्पाई शॉट्स देखे हैं जिससे ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि इस कार में भी अब काफी ज्यादा चेंजेस आने वाले हैं। इसका फ्रंट पहले से चेंज कर दिया गया है एंड जिस चीज की हमेशा इस कार में कंप्लेन रहती थी इंटीरियर की, इस फेसलिफ्ट में उस इंटीरियर पे भी काम करा गया है और इंटीरियर भी इस फेसलिफ्ट में उसका चेंज होके आ रहा है। तो अगर आप इस कार का वेट कर सकते हो तो इस कार का वेट करना भी डेफिनेटली बनता है। एंड इसकी जो एक्सपेक्टेड लॉन्च डेट है वो या तो इस साल एंड तक लॉन्च होगी या नेक्स्ट ईयर स्टार्टिंग में ये कार लॉन्च हो सकती है। तो इस कार का वेट करना भी बहुत ज्यादा बनता है यार, बहुत अच्छा प्रोडक्ट है ये महिंद्रा का। एंड अगर आप वेट कर सकते हो इस कार का तो ये कार भी एक वर्थ वेटिंग कार है और इस कार की तरफ भी आप जा सकते हो। थर्ड मैं इस लिस्ट में जिस कार का नाम लूंगा वो है Hyundai i twenty. Hyundai i twenty का facelift वर्जन आने वाला है नेक्स्ट ईयर, इसका facelift वर्जन आ सकता है मार्केट में। एंड इस facelift वर्जन में काफी सारे चेंजेस हुए हैं, फ्रंट ग्रिल चेंज कर दी गई है। कई लोगों को जो आई ट्वेंटी आ रही थी है भी, उसके फ्रंट ग्रिल्स इतने पसंद नहीं आ रहे थे, तो इस बार कंपनी ने इसके फेसलिफ्ट वर्जन में इसके फ्रंट ग्रिल में चेंजेस किए हैं। इसके अलावा अब इसके नॉर्मल वेरिएंट में आपको पैडल शिफ्टर भी देखने को मिल सकता है, साथ साथ एलॉय के डिजाइन भी चेंज कर दिए गए और इसमें आपको एन लाइन एंड इसके नॉर्मल दोनों में ये चेंजेस होके आएंगे, तो दोनों का फेसलिफ्ट वर्जन इस नेक्स्ट ईयर आपको देखने को मिल सकता है। सो गाइस अगर बात करें इस लिस्ट की फोर्थ कार की तो वो है महिंद्रा थार। यस, महिंद्रा थार का फाइव डोर वर्जन इस साल की एंड या नेक्स्ट ईयर स्टार्टिंग में कभी भी लॉन्च हो सकता है और ये कार की बहुत ज्यादा हाइप बनने वाली है because बहुत लोग वेट कर रहे हैं महिंद्रा थार के फाइव डोर वर्जन का, because कहीं ना कहीं लोगों का मानना है कि जो इनका करंट वर्जन आ रहा है महिंद्रा थार का टू डोर वर्जन वो थोड़ा प्रैक्टिकल नहीं बनता, बट ये कार प्रैक्टिकलिटी के मामले में उन लोगों की वो कंप्लेंट भी दूर कर देगी। तो बहुत लोग इस कार का वेट कर रहे हैं एंड ये कार इस आ, साल की एंड या नेक्स्ट ईयर की स्टार्टिंग में कभी भी लॉन्च हो सकती है। बहुत सारे स्पाइड इमेज इसके कैप्चर हुए हैं एंड बहुत जल्द ही ये कार लॉन्च होने वाली है। तो अगर आप इस कार का वेट कर रहे हैं तो बहुत जल्दी ये कार लॉन्च होने वाली है गाइस। तो डेफिनेटली एक बहुत अच्छा ऑप्शन होने वाला है एंड जो लोग जिमनी से डिसअपॉइंटेड थे उसकी प्राइसिंग की वजह से वो इस कार की तरफ जा सकते हैं और इस कार का वेट करना भी बनता है यार। सो गाइस अब बात करते हैं अपनी लिस्ट की लास्ट कार की, वो है टाटा की तरफ से आने वाली टाटा कर्व। टाटा कर्व को हमने ऑटो एक्सपो में देखा था जब टाटा ने इस कार को शोकेस किया था एंड ये car next year first half तक कभी भी लॉन्च हो सकती है एंड इस कार को कंपनी प्लेस करेगी आपके हैरियर और नेक्सॉन के बीच में कहीं ये कार प्लेस की जाएगी। बहुत अच्छा प्रोडक्ट होने वाला है ये टाटा का एंड एक गेम चेंजर भी कह सकते हैं because इस कार के साथ बहुत सारे फीचर्स आने वाले हैं इस कार में। हो सकता है इस कार में आपको एडास फीचर भी देखने को मिले, प्लस पैरानॉमिक सनरूफ का फीचर इसमें आएगा। तो गाइस बहुत अच्छा प्रोडक्ट होने वाला है टाटा का एंड आपने देखा होगा रिसेंट टाइम में टाटा ने काफी सारे फेसलिफ्ट वर्जन निकाले हैं अपने कार के एंड इसके साथ साथ इस कार के आने के बाद टाटा बहुत बड़ा गेम चेंज कर सकती है इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो please like to this video और अगर आपको लग रहा है कि हम कोई कार मिस कर रहे हैं तो वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो एंड आपको क्या लगता है कि इन अपकमिंग कार में से आपकी फेवरेट कार कौन सी है वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।